अरे माँ, तुमने तो बोला था कि आज मेरे लिए समोसे बनाऊँगी, पर ये तो खिचड़ी है। हाँ मेरी बिटिया, मैंने बोला तो था, पर देखना मुझे काम से एक मिनट के लिए भी फुर्सत नहीं मिलती। मेरी बिटिया, अगर मुझे काम से थोड़ी देर के लिए भी फुर्सत मिलेगी तो मैं तुम्हारे लिए समोसे बना दूँगी। ये क्या माँ, आज तो मेरा जन्मदिन है। मैंने सोचा था कि आज मैं आपके हाथों से बने समोसे खाऊँगी, पर मेरी तो किस्मत ही फूटी है। मैं तो आपके हाथों से बने गर्मा गर्म समोसे खा ही नहीं सकती। ओहो, मेरी राजकुमारी बेटी, तू मुझसे कितना गुस्सा करती है। रुक, यही रुक तू। चीची चिड़िया से बोलकर रानी चिड़िया ने दूसरे रूम में जाकर दस रुपए का नोट लेकर बाहर निकली। चीची बिटिया ये ले, जाकर अंकल के दुकान से दस रुपए के समोसे खा ले। नहीं माँ, मुझे तो तुम्हारे हाथों के समोसे अच्छे लगते हैं, मुझे नहीं खाना। और वैसे भी चाचू को बनाने आते कहाँ है समोसे, ना उनके आलू में स्वाद रहता है और ना ही समोसे कुरकुरे होते हैं। माँ तुम रहने दो, जब तुम्हें समय मिले तो मुझे बनाकर खिला देना। इतना बोलकर चीची चिड़िया बाहर खेलने चले गई। उसके उदास चेहरे को देखकर रानी चिड़िया बहुत दुखी हुई। हाय रे मेरी फूटी किस्मत, और मन ही मन सोचने लगी, मैंने उसे उदास कर दिया। नहीं, मैं उसे उसके जन्मदिन पर उदास नहीं देख सकती। क्या हुआ अगर एक दिन मैं लेट से काम कर चली गई? रोज तो टाइम पर ही जाती हूँ ना, लेकिन बॉस तो मुझे बहुत ताना मारेगी और बहुत बातें भी सुनाएगी। वैसे उससे क्या हुआ, मेरी बेटी का आज जन्मदिन है, मैं उसे समोसे खिला कर रहूँगी। इतना सोचकर रानी चिड़िया जल्दी से बाजार गई और समोसे बनाने के सामान खरीद कर घर वापस आई और फटाफट समोसे बनाकर तैयार कर लिए। उसकी छोटी सी बेटी चीची चिड़िया घर आई और अपनी माँ से कहा, अरे माँ, तुम अब तक काम पर नहीं गई? और माँ ये खुशबू, माँ समोसे की खुशबू, तुमने समोसे बना लिए क्या? हाँ मेरी लाडो बिटिया बना लिए, जल्दी से खा ले। फिर चीची चिड़िया हाथ धोकर समोसे खाने बैठ जाती है, लेकिन जैसे ही वो समोसे खाने बैठती है तो वो अपनी माँ रानी से कहती है, माँ तुम भी आ जाओ। नहीं मेरी लाडो बिटिया, तू आराम से बैठकर खा, मुझे काम पर जाना है, पहले से ही बहुत देरी हो गई है। कितना अच्छा होता अगर तुम भी मेरे साथ समोसे खाती। हाँ मैं एक काम करती हूँ, तुम्हारे लिए समोसे बाँध देती हूँ, जब समय मिले तो टाइम पर खा लेना। फिर चीची चिड़िया जल्दी से रसोई घर में गई ताकि अपनी माँ के लिए समोसे पैक कर सके। वो रसोई घर में गई तो उसने देखा कि वहाँ तो एक भी समोसा नहीं है। असल में रानी चिड़िया ने बस दो ही समोसे बनाए थे, वो भी अपनी चीची बिटिया के लिए, क्योंकि उसके पास ना ही समय था और ना ही ज़्यादा समोसे बनाने के लिए सामान। ओह, तो माँ ने अपने लिए एक भी समोसे बचा कर नहीं रखे। अच्छा कोई बात नहीं, मेरे पास दो समोसे हैं, एक समोसा मैं माँ को दे देती हूँ और एक समोसा मैं खा लूँगी। इतना सोचकर जैसे ही चीची चिड़िया रसोई से बाहर निकली, उसने देखा कि उसकी माँ काम पर जा चुकी है। हड़बड़ हड़बड़ में रानी चिड़िया खाना खाना भूल गई और भूखी प्यासी काम करने चली गई, जहाँ उसकी मालकिन गुस्से से आग बबूला हो रही थी। न न न, न नमस्ते मैम साहब, वो ना आ, आज मेरी बिटिया रानी का जन्मदिन था, इसीलिए थोड़ी लेट हो गई। उसे ना समोसे खाने थे, इसीलिए मैं समोसे बनाने के लिए बैठ गई थी, इसीलिए लेट हो गया। देख रानी, मैंने तुझे पहले ही बता दिया था कि देरी का नाटक यहाँ नहीं चलेगा। तुझे तो पता है ना कि तेरे साहब सुबह सुबह ही ऑफ़िस चले जाते हैं। आज उन्हें कितनी परेशानी हुई, सिर्फ़ दूध पीकर ही वे गए हैं। और मेरा बेटा पिंटू, उसे तो मैंने सिर्फ़ फ्रूट दिए हैं टिफ़िन में। बस मालकिन आज भर के लिए माफ़ कर दो, दोबारा से आपको शिकायत का मौका नहीं दूँगी मालकिन। हाँ हाँ, मैं तुम्हें दोबारा से शिकायत का मौका दूँगी ही नहीं, क्योंकि मैंने अपने दोस्त से दूसरी नौकरानी की बात कर ली है। बस थोड़ी देर में आती ही होगी। अगर वो काम करने के लिए मान जाती है तो तुझे यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है। आपको तो पता ही है मालकिन कि मेरे कोई पति नहीं है। मैं यही काम करके अपने बच्चों को पालती हूँ। अगर ये काम भी मुझसे छूट गया तो मैं कहाँ जाऊँगी मालकिन? बड़ी आई सहारा मांगने वाली। तुम जैसे छोटे पक्षियों का यही है, बाद में आकर बोलते हो गरीब हूँ गरीब हूँ। सुबह सुबह समोसे तल के आई है अपने बेटी के लिए और बोलती है कि मैं गरीब हूँ। चल जा यहाँ से, यहाँ बैठकर मेरा टाइम वेस्ट मत कर, जाकर काम कर। और हाँ, जब वो नया नौकरानी आ जाएगी तो मैं तेरा हिसाब किताब कर दूँगी। चल भाग यहाँ से। बेचारी रानी चिड़िया उसके सामने गिड़गिड़ाती रही, मगर उसने एक ना सुनी और रानी चिड़िया को काम से निकाल दिया। बेचारी रानी चिड़िया ने उसके घर का काम किया और वापस आ गई, जहाँ उसकी बेटी चीची चिड़िया उसका बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी। माँ, तुम आ गई? तुमने तो कुछ खाया नहीं होगा ना माँ? मैंने तुम्हारे लिए एक समोसा बचा के रखा है। यह बात सुनकर रानी चिड़िया रोने लगी और रोते हुए अपनी बेटी चीची चिड़िया को गले से लगा लेती है। मुझे माफ़ कर दे मेरी बिटिया, मैं जानती हूँ कि मैं अच्छी माँ नहीं हूँ। नहीं माँ, तुम तो बहुत अच्छी हो, तुम तो दुनिया की सबसे अच्छी माँ हो। और माँ, तुम्हें पता है।
तुम्हारे हाथों में तो जादू है। इतना बोलकर नन्ही सी चीची चिड़िया रसोई घर में जाती है और एक प्लेट में एक समोसे के चार टुकड़े कर देती है और उस पर अपने माँ द्वारा बनाए गए चटनियाँ डालती है और थोड़े से चने डाल देती है और अपनी माँ रानी को खाने देती है। ये लो माँ, और खा कर बताओ कि कैसा है। अरे वाह चीची बिटिया, ये तो बहुत अच्छा है। देखा माँ, मैंने कहा था ना कि समोसा चाट जैसा ही स्वाद है। माँ, जब तुम्हें अगली बार मालकिन से पैसे मिलेंगे ना तो उससे बहुत सारा समोसा बनाने का सामान खरीद लेना और फिर माँ बहुत सारे समोसे भी बना देना और माँ चटनियाँ भी बहुत सारी बना देना और थोड़े से छोले भी उबाल देना। मैं अपने सारी सहेलियों को समोसा चाट बनाकर बेचूँगी। देखना माँ, हमारे समोसे चाट बहुत बिकेंगे और हमें बहुत आमदनी होगी। अपनी बच्ची की ये बात सुनकर रानी चिड़िया को एक ख्याल आता है और वो अपनी बिटिया चीची चिड़िया कहती है, अरे रानी बिटिया, ये मैंने पहले क्यों नहीं सोचा? मैं आज ही समोसे बनाने की सारी सामान ले आती हूँ और वैसे भी मुझे मालकिन ने निकाल दिया है। अब एक यही सहारा बचा, मैं कल से ही समोसा चाट का ठेला लगाती हूँ और मेरी चीची बिटिया इसमें मेरी मदद करेगी। हाँ माँ, मैं तो समोसा चाट बेचने में आपकी मदद ज़रूर करूँगी। फिर क्या था, अगले ही दिन दोनों माँ बेटियाँ ने समोसा चाट बनाना स्टार्ट कर दिया। उनके समोसे की महक बहुत ही अच्छी थी, इसी वजह से ग्राहक खींचे चले आ रहे थे। कुछ ही मिनटों में और कुछ ही मिनटों में उसके सारे समोसा चाट बिक गए और उन्हें बहुत आमदनी हुई। माँ, मैंने बोला था ना तुम्हारे बनाए हुए समोसे की स्वाद ही कुछ अलग है। देखो आज हमें कितनी आमदनी हुई। हाँ मेरी बिटिया, मेरे गले लग जा। और ऐसे ही रानी चिड़िया अपनी चीची चिड़िया बेटी के साथ समोसे बेचने का काम करने लगी और अपनी ज़िंदगी खुशी खुशी बिताने लगी।